Hi everyone, how are you all, कैसे हैं आप सब? चलिए इस वीडियो में हम सम्स करेंगे जहाँ पे रैंक्स को रिपीट किया जाता है, जहाँ पे रैंक्स रिपीट होती हैं। जो प्रीवियस सम्स हमने किए, ये किया, ये किया, यहाँ पे रैंक रिपीट नहीं हुआ। अगर जो फर्स्ट है तो फर्स्ट एक ही, एक ही स्टूडेंट है, सेकंड है तो सेकंड एक ही स्टूडेंट, लेकिन ऐसा भी हो सकता है जहाँ पे रैंक्स रिपीट हो। कैसे रिपीट होगा, क्या होगा, ये एक सम के हिसाब से समझते हैं। सपोज कीजिए दो डेटा दिया हुआ है, X nineteen, twenty four, twelve, twenty three, nineteen and sixteen, and दूसरा डेटा दिया है वाई का जिसमें nine, twenty two, twenty, fourteen, twenty two and eighteen. ठीक है, अब ये दो डेटा है, दो, दो सब्जेक्ट में मार्क्स हैं स्टूडेंट्स के। ठीक है, अब यहाँ पे आते हैं। सबसे पहले जो चीज़ समझनी है वो ये कि कौन-कौन से मार्क्स रिपीट हुए। 19 यहाँ रिपीट हुआ है और यहाँ पे 22 रिपीट हुआ है। अब यहाँ पे हम रैंकिंग कैसे देंगे, ज़्यादातर एग्जाम में यही समझाते हैं। तो भैया x से हमारा बनेगा आर वन और y से हमारा बनेगा आर टू। ठीक है, तो यहाँ पे फर्स्ट रैंक 24 को दिया जाएगा बिकॉज हाईएस्ट मार्क्स है, सेकंड रैंक 23 को दिया जाएगा। अब थर्ड रैंक के लिए 19 है, अब 19 दो स्टूडेंट्स को मिला है marks, two students have scored 19। अब हम किसको थर्ड दें और किसको फोर्थ दें? अगर हम let's say A B C D E F out of 6 students, अगर ए को थर्ड दे दें और ई को फोर्थ दे दें तो भाई ई नाराज़ हो जाएगा, और अगर हम ई को थर्ड दे दें और ए को फोर्थ दे दें तो ए भी नाराज़ हो जाएगा, क्यों उसे फोर्थ आए, किसी को भी फोर्थ रैंक क्यों मिले जब मार्क्स सेम है। तो क्या है, यहाँ पे दो रैंक में झगड़ा है, थर्ड में और फोर्थ में। ठीक है, हम एवरेज निकाल लेंगे। तो third rank plus fourth rank, कितने स्टूडेंट्स में झगड़ा है, 2, तो डिवाइडेड बाय 2 एवरेज निकाल लेंगे, है ना। तो third and fourth make seven by two, that is three point five. हम दोनों को रैंक क्या डिस्ट्रीब्यूट किया, three point five, three point five. I hope you got this, क्योंकि हम एक को थर्ड दूसरे को फोर्थ नहीं दे सकते क्योंकि मार्क्स सेम है। तो क्या किया, एवरेज निकाल लिया, दो रैंक में झगड़ा है थर्ड और फोर्थ में, उन दोनों का एवरेज निकाल लिया, तो third and fourth divide by two, दो रैंक में झगड़ा था। अब अगला रैंक जो आएगा, क्योंकि थर्ड एंड फोर्थ का काम हो चुका, फिफ्थ होगा, तो फिफ्थ किसको मिला, फिफ्थ मिला 16 को एंड सिक्स्थ मिला ट्वेल्थ को। I hope this is clear everybody. ठीक है, अब हम आते हैं।
रैंक टू में। फर्स्ट अगेन ट्वेंटी टू ही आ गया। अब अगेन दो यहाँ पे फर्स्ट किसको दें सेकंड किसको दें बी भी ट्वेंटी टू एंड ई भी twenty two. Again first and second rank में झगड़ा है तो डिवाइड बाय टू कर लो, एवरेज निकाल लो one point five and one point five. चलिए अब अगला क्या रैंक आएगा, third, because first and second are done now. तो थर्ड किसको, ट्वेंटी को, fourth is eighteen, fifth is fourteen and this is six. I hope this is clear to everybody. ठीक है, अब हम करते हैं सिंपल, अब हमारा फॉर्मूला यहाँ पे चेंज होगा। पहले हम क्या करते हैं, डी निकाल लेते हैं। D is R one minus R two. D निकाल लिया तो ये कितना आ जाएगा, माइनस टू पॉइंट फाइव, ये आ जाएगा वन माइनस, तो this is minus zero point five, this is three, this is minus three, this is two and this is one. So two point five, अब हम डी स्क्वायर निकालेंगे। Two point five into two point five is I believe six point two five. एक बार हम देख भी लेते हैं कैलकुलेट करके। Calculator two point five into two, two point five into two point five is six point two five, सही है। Zero point five, zero point five into zero point five is zero point two five, this is nine, this is nine, this is four, this is one. Summation D square किया हमने, समेशन डी स्क्वायर कितना आएगा, six point two five plus six point five, so six point two five plus zero point two five plus nine plus nine plus four plus one, तो ये आ गया ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव, ये आ गया। अब देखिए इसमें एक फॉर्मूला है जो थोड़ा सा डिफरेंट है। इसमें हम फॉर्मूला लगाते हैं ये वाला, rank correlation is equal to one minus six bracket में summation D square plus one by twelve M cube minus M plus one by twelve M cube minus M whole divided by N cube minus N. ये फॉर्मूला, अ, में थोड़े से देखो वही फॉर्मूला है, one minus six summation D square, इसमें जो नया एलिमेंट ऐड हुआ है सब कुछ सेम है। अगर आप प्रीवियस फॉर्मूला देखो, ये चीज़ जो ये है, अगर मैं यहाँ हाईलाइट करूँ, ये जो फॉर्मूला है, है ना, यही फॉर्मूला यूज़ हुआ है, इसमें सिर्फ एक नया एलिमेंट ऐड हुआ है ये वाला। देखो सिक्स समेशन डी स्क्वायर तो इसमें भी है, एन क्यूब माइनस एम इसमें भी है, वन माइनस इसमें भी है, खाली ये एलिमेंट ऐड हुआ है, तो one by twelve M cube minus M. तो फॉर्मूला बड़ा है, देखकर डरो मत, लेकिन एक दो बार बनाओगे समझ में आ जाएगा। नया एलिमेंट कौन सा ऐड हुआ, one by twelve M cube minus M. अब देखो ये कितने, ये डॉट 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 क्यों लगाया है, क्योंकि ये अलग अलग सम में कितनी बार one by twelve M cube minus M आएगा, ये अलग अलग सम के लिए अलग अलग है। सबसे पहले समझो कितने नंबर्स रिपीट हुए हैं। इस पर्टिकुलर सम में दो नंबर रिपीट हुए हैं, नाइनटीन एंड ट्वेंटी टू।
है ना। 19 एंड 22, 19 रिपीट हुआ है, 22 रिपीट हुआ है। तो जितने नंबर रिपीट होते हैं one by twelve M cube minus M उतनी बार आएगा। जैसे इस पर्टिकुलर सम में, इस पर्टिकुलर सम में one by twelve M cube minus M दो बार ही आएगा। क्यों? क्योंकि दो ही नंबर रिपीट हुए। याद रखिएगा जितने नंबर्स रिपीट हो रहे हैं one by twelve M cube minus M उतनी बार आएगा। और एम जो है वो रिप्रेजेंट करता है एक नंबर कितनी बार रिपीट हुआ है, है ना। एम जो है वो रिप्रेजेंट करता है एक नंबर कितनी बार रिपीट हुआ। तो यहाँ पर अगर हम इस, इस सम को आगे बनाएँ तो this becomes 1 minus six summation D square is 29.5 plus plus one by twelve, पहला नंबर 19 कितनी बार रिपीट हुआ, 19 दो बार, तो एम की जगह कितना आएगा 2, तो this becomes 2 cube minus 2 plus again one by twelve, दूसरा नंबर कितनी बार रिपीट हुआ है 22, और वो भी दो बार हुआ है, एम की जगह में अगेन 2 क्यूब माइनस 2, ठीक है। और लास्ट में कितने एन क्यूब, कितने स्टूडेंट्स हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 क्यूब माइनस 6, ठीक है। अब मैं दोबारा बोल रहा हूँ, one by twelve M cube minus M कितनी बार आएगा, जितनी बार जितने नंबर्स रिपीट हुए हैं, और हर नंबर कितनी बार रिपीट हुआ है, the number of time a particular number is being repeated, वो एम की जगह आता है। अगर एक नंबर दो बार रिपीट हुआ है तो एम की जगह दो बार आएगा, अगर कोई नंबर तीन बार रिपीट हुआ होता तो एम की जगह 3 आता, ठीक है। एक दो इसके बाद जो सम्स करेंगे, सम करेंगे उसमें मैं कोशिश करूंगा कि वो सम दूं आपको जिसमें एक नंबर तीन बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो अब तो सिंपल है। अब देखो मैं ये जो एक्सप्रेशन है ना, ये वाला, ये वाला one by twelve two cube minus two, देखो मैं इसमें एक चीज़ समझाता हूँ। वन बाय ट्वेल्व अगर टू क्यूब माइनस टू है तो ये क्या हो जाएगा, one by twelve into two cube is eight, eight minus two is six, तो ये कितना आ गया वन बाय टू। जब इस एक्सप्रेशन का वैल्यू हमेशा one by two that is zero point five होता है, याद रखिएगा, ठीक है। एक सम में मैक्सिमम एम की जगह 2 होगा या एक नंबर तीन बार रिपीट हुआ होगा, तो वन बाय ट्वेल्व अगर तीन बार रिपीट होता थ्री क्यूब माइनस थ्री होता, एम की जगह 3 आता। इस एक्सप्रेशन का वैल्यू हमेशा 2 आएगा। कैसे, वन बाय ट्वेल्व इंटू ये three cube is twenty seven minus three is twenty four, twenty four by twelve is two. तो इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं, अगर one by twelve two cube minus two होगा उस एक्सप्रेशन का वैल्यू 0.5 होगा, और वन बाय ट्वेल्व अगर थ्री क्यूब माइनस थ्री है उस एक्सप्रेशन का वैल्यू 2 होगा, ठीक है। तो ये यहाँ प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। कैसे सॉल्व हो गई भाई, इसको अब सॉल्व करते हैं। ये क्या हो जाएगा, वन माइनस सिक्स इंटू ये twenty nine point five, twenty nine point five plus इसका 0.5, इस आगे भी 0.5 by six cube minus six is two hundred sixteen minus six, मतलब 210। तो वन माइनस, तो rank correlation equals one minus six into twenty nine point five plus point five plus point five is thirty point five by two hundred and ten.
So what happens, rank correlation is 1 minus 6 into 30.5. कितना हो गया भाई? 6 into 30.5 will give you 183 by 210, है ना। सो क्या आ गया rank correlation is equal to 1 minus, so 183 divided by 210 कितना हुआ ये? ये हो गया 0.871. So answer is 1 minus 0.871 is equal to 0.129. ये आंसर आ गया। पॉइंट के बाद तीन डेसिमल, डेसिमल के बाद 3 डिजिट जरूर लिखना है इसमें, ठीक है। तो ये हमारा rank correlation का आंसर आ गया, जिसमें ये कौन सा मेथड किया हमने, अगर मैं आपको एक नटशेल में दिखाऊं तो ये सम है, ठीक है, ये सम है, इसको हमने सॉल्व किया है। इजी है, डिफिकल्ट नहीं है, एक दो बार सॉल्व करोगे तो फॉर्मूला भी याद हो जाएगा। चलिए एक सम करते हैं, let me find out a sum जिसमें कोई नंबर 3 बार रिपीट हुआ हो। चलिए आते हैं, 3 बार रिपीट हुआ हो, आ, यस, चलिए इस सम को सॉल्व करते हैं। सम है x is 48, 33, 40, 9, 16, 16 again, 65, 24, 16 and 56। और y की जगह में है 12, 12, 25, 7, 15, 5, 20, 9, 7, 19, ठीक है। अब पहले तो देखते हैं भाई, आइडेंटिफाई करते हैं कौन-कौन से नंबर रिपीट हुए हैं। तो यहाँ पे 16 रिपीट होते दिख रहा है, ठीक है, 16 3 बार रिपीट हुआ है, ठीक, 12 रिपीट हुआ है, और एक नंबर जो रिपीट हुआ है यहाँ पे, what I can see is 25, 5, 7, ठीक है। तो यहाँ पे 3 नंबर रिपीट हुए हैं, ठीक है, मतलब 3 नंबर रिपीट हुए, मतलब one by twelve M cube minus M 3 बार आएगा, है ना। चलिए तो अब हम सबसे पहले तो rank दे देते हैं, एक्स से rank 1 और वाई का rank 2। तो भाई फर्स्ट rank 56 को मिलता है, sorry sixty five, first rank sixty five को मिलता है, सिक्सटी फाइव के बाद next number is fifty six, second rank इसको मिला, ठीक। थर्ड मिलता है फोर्टी एट को, फोर्थ मिलता है forty, fifth rank would be given to thirty three, sixth rank would be given to twenty four, ठीक है, हम्म, ठीक है। अब सेवेंथ रैंक सिक्सटीन, सिक्सटीन तीन बार है, मतलब seventh eighth ninth, got it, seventh eighth ninth. तो यहाँ पे भाई अब हम किसको सेवेंथ दें, किसको एट्थ दें, किसको नाइन्थ दें, क्योंकि तीनों जो है वो सेम मार्क्स स्कोर किए। तो किस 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 रैंक में झगड़ा है, seven plus eight plus nine. यहाँ पे एवरेज निकालने के लिए डिवाइड बाय थ्री करेंगे, बिकॉज यहाँ पे तीन रैंक में झगड़ा है। अगर दो होता तो देखो, दो होता है तो एवरेज हमेशा divide by number of observation है, यहाँ पे तीन ऑब्जर्वेशन है, सेवन एट नाइन, तो डिवाइड बाय थ्री तो ये कितना आ जाएगा एट, है ना। तो ये हमारा रैंक आ गया सिक्सटीन एट एट एट, तो seventh eight ninth done. Now next rank is tenth, so this is tenth. I hope this is clear to everybody कैसे निकाला हमने। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि दो रैंक जब रिपीट होता है तो दोनों रैंक को हम ऐड करके डिवाइड बाय टू करते हैं। इसमें लोग गलती क्या करते हैं, seven plus eight plus nine बहुत बार डिवाइड बाय टू कर देते हैं। भाई टू क्यों करेंगे, जब तीन में एवरेज निकालना डिवाइड बाय थ्री करेंगे, और एवरेज जब दो का निकालना डिवाइड बाय टू करेंगे, ठीक है। आर टू रैंक टू में आते हैं। फर्स्ट रैंक किसे मिलेगा, highest marks is, first is twenty five, ठीक है, सेकंड इज ट्वेंटी, थर्ड ट्वेंटी के बाद इज फिफ्टीन, फोर्थ इज ट्वेल्व। तो अगेन फोर्थ प्लस फिफ्थ में झगड़ा है, डिवाइड बाय टू दो बार है, तो ये हो जाएगा four point five, four point five. अब फोर्थ एंड फिफ्थ डन। अब सिक्स्थ रैंक आएगा। सिक्स्थ रैंक किसको दिया जाए, सिक्स्थ रैंक दिया जाए नाइनटीन को, नहीं नहीं यहाँ एक सेकेंड एक सेकेंड, ट्वेल्थ के बाद नाइनटीन, फर्स्ट सेकंड थर्ड में गड़बड़ गया, एक सेकेंड जस्ट वेट गाइस। हाँ तो थर्ड नाइनटीन मैंने मिस कर दिया यहाँ पे, तो एक सेकेंड इसको हम पहले इरेज कर लेते हैं, दोबारा से रैंक दे देते हैं, आई एम सो सॉरी, ठीक है। चलिए तो first twenty five, second is twenty, third is nineteen, I missed out nineteen, extremely sorry, ठीक है। Third is nineteen, fourth is fifteen, ठीक है, फिफ्थ एंड सिक्स्थ में अब फिफ्थ सिक्स ट्वेल्थ को फिफ्थ और सिक्स्थ मिलेगा, फिफ्थ और सिक्स्थ में झगड़ा है ट्वेल्थ के बीच में, so fifth plus six divide by two is five point five and five point five. Six हो गया। अब नेक्स्ट रैंक सेवेंथ है, सेवेंथ किसको दिया जाए भाई, सेवेंथ रैंक नाइन को। अब अगेन एट्थ और नाइन्थ के लिए सेवन का झगड़ा है, है ना, तो eight plus nine divide by two, ये हो गया एट पॉइंट फाइव, ये हो गया एट पॉइंट फाइव और नाइन्थ अब जो बचा फिफ्थ ये टेन हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम निकालेंगे deviation R one minus R two, ठीक है। R one minus R two करेंगे तो थ्री माइनस ये हो गया टू पॉइंट फाइव, ये हो गया ज़ीरो पॉइंट फाइव, ये हो गया three, this becomes one point five, this becomes four, this becomes minus two, minus one, minus one, zero point, minus zero point five, ये भी माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव और ये हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। तो अब हम आते हैं डी स्क्वायर पे, two point five into two point five अभी हमने किया था, ठीक है। Two point five is two point six point two five, देखो प्रीवियस सम में किया था टू पॉइंट फाइव, मैं दिखा दूँ आपको, देखो two point five into two point five six point two five, ठीक है। तो यहाँ सिक्स पॉइंट टू फाइव, यहाँ ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, यहाँ पे nine, one point five into one point five is two point two five, यहाँ sixteen, four, one, one, zero point two five and one. Now let's add this, ये क्या आएगा six point two five plus zero point two five plus nine plus two point two five plus sixteen plus four plus one plus one plus zero point two five plus one, this is forty one. मेरा सिक्स समेशन डी स्क्वायर कितना आया, फोर्टी वन आया, मतलब सॉरी समेशन डी स्क्वायर कितना आया, फोर्टी वन। अब रैंक कोरिलेशन निकालते हैं, so one minus six summation D square plus, अब यहाँ कितने नंबर रिपीट हुए हैं, तीन नंबर, कौन कौन से, sixteen, twelve and seven, sixteen, twelve and seven. तो तीन नंबर रिपीट हुए हैं तो one by twelve into M cube minus M तीन बार आएगा, plus one by twelve into M cube minus M plus one by twelve into M cube minus M, ये कितनी बार आया, तीन बार, और नीचे क्या हो गया, N cube minus N. Done है। आई होप इसमें इस फॉर्मूला में किसी को प्रॉब्लम नहीं है। तीन नंबर रिपीट हुए तो one by twelve into M cube minus M तीन बार। अब एम की जगह में क्या आएगा, चलिए देखते हैं। Rank correlation is one minus six summation D square is forty one plus one by twelve. पहला नंबर कितनी बार रिपीट हुआ, सिक्सटीन तीन बार रिपीट हुआ, तो पहले में एम की जगह थ्री आएगा, तो ये आ जाएगा one by twelve into three cube minus three plus one by twelve. दूसरा नंबर कौन सा है, दूसरा नंबर है भाई ट्वेल्व दो बार रिपीट हुआ है, सेवन दो बार रिपीट हुआ। अब अब दोनों नंबर दो दो बार रिपीट हुए तो एम की जगह में टू आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया two cube minus two plus one by twelve into two cube minus two, ठीक है। और लास्ट में there are ten participants here, so this becomes ten cube minus ten. So rank correlation equals one minus six into forty one plus, मैंने बताया था इसका सम हमेशा टू होगा, two plus point five plus plus point five, इसका सम पॉइंट फाइव, इसका सम पॉइंट फाइव, अभी मैंने बताया, ठीक है। Divide by ten cube is thousand minus ten is nine ninety, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, rank correlation equals one minus six into forty one plus two is forty three plus point five point five forty four divide by nine ninety. So one minus six into forty four is how much? Six into forty four is two sixty four by nine ninety, ठीक है। तो two sixty four by nine ninety is equal to zero point two six six. So one minus zero point two six six, one minus zero point two six six, the answer is zero point seven three four. ये हो गया। I hope this is clear to everybody. ये uh, जो सम है, uh, क्या होता है ना, करते करते मैं जब सम यहीं आपके साथ ही बनाता हूँ सम को, तो इसीलिए वो मिस हो गया था, इग्नोर दैट पार्ट, जो 19 नंबर मिस हो गया था। But I hope this is very clear to everybody. बहुत ध्यान से बनाना एग्जाम में, ये सब सम्स में मार्क्स बहुत मिलते हैं, लेकिन एक गलती and you get a zero. So बहुत ध्यान से बनाने वाला टॉपिक है। I hope this topic is clear to you all. अगर आपको पसंद आ रहा है, do share the videos with your friends. Thank you so much.